नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं GST की कैलकुलेशन। अब जैसे मान लीजिए आपको सिर्फ total value पता है, लेकिन आपको taxable value calculate करनी है। Taxable value मीन्स जिस पर हमारा GST tax calculate होता है वो हमारी taxable value होती है, और इसमें GST tax हमें कैलकुलेट करना है। हमको क्या पता है? सिर्फ total value. Total value कहाँ पर होती है? जो invoice होता है, invoice के सबसे लास्ट में हमारी total value वो होती है। ठीक है, अब इसी प्रकार ही हमको सिर्फ GST tax ही पता है यहाँ पर, और हमें कैलकुलेट करनी है total value और taxable value. अब तीसरी कंडीशन में हमको taxable value पता है और हमको कैलकुलेट करना है GST tax, फिर हमें total value यहाँ पर निकालनी है। तो दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यदि आपने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को भी लाइक कर दीजिए ऐसी बेनिफिशियल वीडियोस के लिए। और दोस्तों यदि आपने नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पर क्लिक नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूंगा तो सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगी। तो दोस्तों चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले हमारे पास है total value कितनी, पचास हज़ार रुपये। ये हमारा कैलकुलेटर है। ठीक है, तो यहाँ पर हम पचास हज़ार रुपये, ठीक है, यहाँ पर डालेंगे। अब इसको डिवाइड करेंगे, ध्यान से सुनना है। अब इसको डिवाइड करेंगे किससे, एक सौ अट्ठारह से। ठीक है, अब जैसे कि हमारा GST tax के जो रेट है वो है अट्ठारह परसेंट, तो यहाँ पर जितने भी परसेंट होगा, मान लीजिए फाइव परसेंट है, ट्वेल्व परसेंट है, या ट्वेंटी एट परसेंट है, या कितने भी परसेंट है, तो जितना हमारा टैक्स रेट होगा उसमें प्लस कर देंगे हंड्रेड को। ठीक है, और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, सौ से, और एंटर। ठीक है, अब हमारी जो taxable value यहाँ पर निकल कर आ गई है कितनी, बयालीस हज़ार तीन सौ बहत्तर रुपये अट्ठासी पैसे। ये हमारी कौन सी वैल्यू निकल कर आई है, taxable value, ये वाली। ठीक है, यहाँ पर हम डालते हैं। ठीक है, बयालीस हज़ार तीन सौ बहत्तर रुपये अट्ठासी पैसे हमारी taxable value अब आ चुकी है। अब इसके बाद बयालीस हज़ार तीन सौ बहत्तर रुपये अट्ठासी पैसे को मल्टीप्लाई करेंगे अट्ठारह से, जितने भी परसेंट होगा। ठीक है, और डिवाइड कर देंगे किससे, सौ से, एंटर। अब ये हमारा GST tax यहाँ पर निकल कर आ गया अट्ठारह परसेंट। ठीक है, तो हम इसमें डाल देंगे छिहत्तर सौ सत्ताईस रुपये ग्यारह पैसे, छिहत्तर सौ सत्ताईस रुपये ग्यारह पैसे।
ठीक है, तो अब ये हमारा कितना हो गया, उनचास हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये निन्यानवे पैसे, यानी कि ये हो गया हमारा पचास हज़ार रुपये। ठीक है, total value कितनी थी, पचास हज़ार रुपये। taxable value हमने कैलकुलेट की, GST Tax कैलकुलेट किया। ठीक है, इन दोनों का टोटल कितना हो गया, उनचास हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये निन्यानवे पैसे, यानी कि पचास हज़ार रुपये हो गया। क्लियर, मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं GST Tax की तरफ, और ये है छिहत्तर सौ सत्ताईस रुपये ग्यारह पैसे। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, हम छिहत्तर सौ सत्ताईस रुपये, ठीक है, छिहत्तर सौ सत्ताईस रुपये ग्यारह पैसे को किससे डिवाइड करेंगे, परसेंटेज से। ठीक है, फाइव परसेंट है, ट्वेल्व परसेंट है, ठीक है, या ट्वेंटी एट परसेंट है, जितने भी परसेंटेज होगा उसको डिवाइड करेंगे हम किससे, GST Tax से। तो यहाँ पर अट्ठारह परसेंट है। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम सौ से, एंटर, तो कितना हो गया हमारा, अब ये हमारी आई है taxable value निकल कर, ठीक है, कितनी, बयालीस हज़ार तीन सौ बहत्तर रुपये तिरासी पैसे। अब जैसे कि यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, ऊपर भी हमारी taxable value कितनी आई थी, बयालीस हज़ार तीन सौ बहत्तर रुपये अट्ठासी पैसे, है ना, बिल्कुल मैच है। अब इसमें डाल देते हैं हम, ठीक है, पॉइंटों में फ़र्क है तो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब हमारी taxable value निकल कर आ गई है और GST Tax भी हमको पता है, तो टोटल कितना हो गया ये, उनचास हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये निन्यानवे पैसे, यानी कि पचास हज़ार ही हो गया। ठीक है, अब उसके बाद हमको सिर्फ taxable value पता है, क्या पता है, taxable value. तो हम क्या करेंगे, जो taxable value होगी हमारे पास, जैसे बयालीस हज़ार तीन सौ बहत्तर रुपये अट्ठासी पैसे, अब इसको मल्टीप्लाई कर देंगे जितने भी परसेंटेज होगी, ठीक है, और डिवाइड कर देंगे सौ से, एंटर। अब ये हमारा GST Tax निकल कर आ गया है छिहत्तर सौ सत्ताईस रुपये ग्यारह पैसे। अब इसको हम यहाँ पर डाल देते हैं टैक्स में, छिहत्तर सौ सत्ताईस रुपये ग्यारह पैसे। अब ये हमारा इनका टोटल करेंगे तो कितना हो गया, उनचास हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये निन्यानवे पैसे, यानी कि पचास हज़ार ही हो गया हमारा। ठीक है, तो दोस्तों इसी प्रकार ही आपको GST की कैलकुलेशन करनी है।
ठीक है, मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। यदि सिर्फ आपको total value पता है तो उसका जो फॉर्मूला होगा वो क्या होगा, मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूँ। इसको हम डिवाइड करेंगे 118 से और मल्टीप्लाई करेंगे 100 से। ठीक है, तो ये निकल कर आ जाएगी हमारी taxable value. अब taxable value पर ही हम 18% यहाँ पर निकाल देंगे। ठीक है, इस पर हम 18% ही निकाल देंगे तो हमारा ये हमारा GST आ जाएगा। ठीक है, अब उसके बाद सिर्फ हमको पता है इसमें GST tax छिहत्तर सौ सत्ताईस रुपये है। कितना? छिहत्तर सौ सत्ताईस रुपये ग्यारह पैसे। ठीक है, अब हम इसको डिवाइड करेंगे जितना भी परसेंटेज होगा। अब जैसे हमारा है 18% और मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से, तो ये हमारी आ जाएगी निकल कर यहाँ पर taxable value. अब taxable value निकल कर आ गई है तो इस पर हम 18% टैक्स कैलकुलेट कर देंगे जो कि छिहत्तर सौ सत्ताईस रुपये आ चुका है। ठीक है, अब तीसरे केस में क्या है, सिर्फ हमको taxable value पता है बयालीस हज़ार तीन सौ बहत्तर रुपये अट्ठासी पैसे, तो हम क्या करेंगे बयालीस हज़ार तीन सौ बहत्तर, ठीक है, अट्ठासी पैसे, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे जितने भी परसेंटेज होगा और डिवाइड बाय 100, एंटर। तो ये हमारी GST tax यहाँ पर निकल कर आ जाएगा 18%। तो दोस्तों इसी प्रकार ही आपको GST की कैलकुलेशन करनी है। ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जो बताएं। वीडियो आपको अच्छी लगी प्लीज़ लाइक कर दें और इस वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। बाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।